जी आप कैसे हो आप भी श्याम बाबा की कित पैसे सब ठीक ठाक होंगे आईए मैं आज आपको सोईबिन मटर और आलू की सबजी बनाना सिखा रही हूँ एकदम असान तरीके से आईए आज मैं आपको सिखा रही हूँ यह देखिए हमने दो आलू और दो प्याज लिए है आलू उबाल के लिए हूए है यह देखिए मैं आपको काटके दिखाती हूँ यह आलू हमने उबाल लिया है यह देखिए यह आलू हमने उबाल के लिया है आप भी आलू को उबाल लेना उबाल के तभी करना ठीक दो आलू और दो प्याज लिये है और ये हमने टमाटर एक निम्बू और दनिया लिया है और ये हमने सोईबिन देखिए हमने उबाल ली है थोड़ी देर बिगो के ये उबाल ली है एकदम ये देखिए सोईबिन पूरी हमारी भीग चुकी है भीगोने के बाद हम पूरी इसको तीन-चार मिंट के लिए उबाल ली है देखिए और ये हमने मटर ली है यह हमने मटर ली है और हमारा यह तेल सरसोंगा तेल में बना रहे हैं क्योंकि आलू सोईविन तो सभी कोई बनाते हैं मैं आपको मटर डाल के यह सब्जी बनाना सिखा रही हूं आप देखना क्योंकि एकदम आसान तरीके से बना रही हूँ, यह हमारा सरसुंगा तेल गरम हो चुक्या है, हम आपको दिखा रही हूँ, यह देखिए, सरसुंगा तेल गरम हो चुक्या है, इसमें हम जेरा को डाल देते हैं, यह तब लाल हो जाएगा, तो हम इसके अंदर प्यास माठर हमने काट लिए हैं, देखे, यह हमने प्याज काट लिए है, आप कद्धुकस्कर भी कर सकते हैं, आप मोटे-मोटे भी डाल सकते हैं, अगर इस तरह डालेंगे तो सबजी अच्छी बनेगी, अगर आपको वो पसंद है, पीशे होए प्याज, तो वो डाल लेना आप लेकिन इस तरह ज़्यादा सब्जी अच्छी बनेगी टमाटर भी मैं इसी तरह ही काट लिए है मना ये अब हमार लो भी काट लेते हैं मत्र के साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इस समय अरी मत्र ताजा आ रही है आप ताजा मत्र की सब्दी बनाना देखिए हमने ये अलू काट लिया है ये दिखिए हमारा ये तेल आ चुक्या इसमें हम प्याज डाल देखिए हम ये जब लाल हो जाएगा अलका सा एक मिल्ट के लिए हम इसको फोड़ा छोड़ देते एक-दो मिल्ट के लिए बढ़िया पक जाएगा तो हम इसमें तमाटा डाल देंगा काटे हैं देखिए और हमारे क्याज दोल रहे हैं ब्राउन हो गया है इसमें हम तमाटा डाल देंगे क्योंकि इस समय जो तमाटा आ रहे हैं वो खुद ही इतने मुलाइम हो जाते है उसको पीसने की ज़्यादा जरूब की नहीं है तो इसमें हम अब नमक डाल देखिए इसमें अब नमक डाल देंगे नमक से और ही अच्छा हो जाए गाईगी यह देखिए तमाटा हमारे हलिके मुलाइम होगे हैं यह देखिए अब इसके अंदर हम मता डाल देंगें यह देखिए हम नेम्बू एकदम लाष्ट में डालें यह आप जान करना नेम्बू ज़रूर डालना इसके अंदर हलका साथ हम देखिए इसको हम अलका साथ प्लेट से डग देते हैं यह देखिए और आप हरी मिर्च इसमें डाल रहे हो तो लाल मिर्च थोड़ी कम डालना यह देखिए हमने लाल पाउडर मिर्च डाल दिया है इसको हम अब चला लेगे यह हमारा चल गया है चला दिया है अब हम इसके अंदर सोई बिन डालेंगे यह देखिए यह सोई बिन है यह डाल रहे है इसको चला लेगे आप अच्छी तरह चला लेगे आप नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालना आपको जेतना अच्छा लेगे आपको सुखी सबजी अगर बनानी हो तो इसी तरह बनेगी आपको रसा करना हो तो फिर इसके अंदर पानी डालना पड़ेगा ये हमने, देखिए, दनिया, आलो और एक लाल मिर्च ली है, इसको हम काट ली है, ये हम अब इसके अंदर कडाई के अंदर डाल देते हैं, देखिए, ये डाल चुका है, क्योंकि दनिया इसके साथ ही डालना है आपको, देखिए हम सुखी सबजी बना रहे हैं, रसा नहीं कर यह सबजी वेशे बनेगी जैसे की मिक्स वेश की तरह बनती है बहुत अच्छी सबजी बनेगी इसलिए हमने इसमें माटर डाली है और इसको हम अब 4 या 5 मिनिट के अंदर इसको पकाएंगे अब यह देखें मैं आपको सबजी दिखा रहे हैं देखें पक चुकी हमारी सबजी देखें आपको दिश रही होगी हम अलका सा काला नमक डाल रहे है इसके अंदर देखें यह देखें काला नमक डाल रहे हम यह देखें आपको देख रहा होगा हलका सा आप काला नमक डाल दीजिए और इसके अंदर हम निंबू डालें यह देखिए, आदा निम्बू हम यह ले लिया है, आदा निम्बू इसके अंदर डाल देंगे, बीज गिर गया है, बीज को निकाल देंगे, यह देखिए, हमने पूरा आदा निम्बू इसमें निचोड दिया है, हम यह बीज को निकाल देंगे, देखिए, अब इसको चला पर शालने के बाद पकाते है तो इसको पर मीविर समय ऋक्षेतनиться backyard मरीख़ी यहां सूझ सब्पांतार देते तिस्सकादाब ** में बाद तो की मैसे मिमें आफ पर हमें पाने के सबये क的話 का में भाड़ी सबस्थित हैं दो को नियुक्त looking результат डालना आपको, देख लीजिए, आपको मेरी वीडियो बसंद आयो, तो सस्क्राइब और लाइक करना, ये देखिए, फुस वो आ रही होगी आपको सबजी की, देखिए, ये देखिए, कल मैं आपको पापड की और बड़ी की सबजी बनाना सिखाऊंगी, राजस्तानी स्टा जो बनाते हैं, उस तरह मैं आपको बना के दिखाऊंगी, पापड और बड़ी, बड़ी भी बोलते हैं, उसको बड़ी भी बोलते हैं, बासा बासा का अंतर है, तो मैं आपको वो भी सिखाऊंगी, कल सबजी बनानी, ये पसंद आए, तो सस्क्राइब करना, आप इसके अपर मक्षन भी डाल सकते हैं मैं आपको दिखा भी देती हूं डाल के यह देखिए मैं कान्नागा भोग लगाती हूं तो मैं निकालती हूं तो मैं यह मक्षन डाल देती हूं यह देखिए डाल दिया हूं आपको आपके पास उचित हो तो डाल देना यह हमने डाल के इसको मिला दिया है यह हमारी पूरी पक तुपी है सब्जी जैराम जी की रादे रादे, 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 रादे